Hello guys, welcome to Mech learning point. और आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Thermodynamics के क्वेश्चन नंबर 16 से 30 तक। So let's see question number 16। Question number 16 में पूछा गया है guys, in a polytropic process the perfect gas equation P one V one upon T one equal to P two V two upon में T two can be used only to determine. तो पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस के लिए परफेक्ट गैस की जो इक्वेशन है ये वाली, पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस क्या होती है guys, equal to P V to the power N equal to constant, ये पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस कहलाती है हमारी। यहाँ पे कौन सी पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस दी गई है, P V equal to constant, ठीक है, ये पॉलीट्रॉपिक प्रोसेस ये वाली यूज की गई है। तो इसमें जो इक्वेशन आ रही है जनरल गैस इक्वेशन ये वाली आ रही है, ठीक है, P one V one upon में T one equal to P two V two upon में टी टू। तो ये जो इक्वेशन है इसके द्वारा अपन क्या डिटरमाइन कर सकते हैं ये पूछा गया है गाइस, ठीक है। तो ऑप्शन ए में दिया गया है one property at one of the states provided all other properties are known. तो इसके द्वारा अपन किसी एक स्टेट की प्रॉपर्टी को फाइंड आउट कर सकते हैं, अदर अगर जो दूसरी प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमें क्या हो पता हो पहले से, तो हम एक प्रॉपर्टी को निकाल सकते हैं। बी में दिया गया है to relate the end states of a process. तो दो जो एंड स्टेट्स होती है उसकी प्रोसेस को रिलेट करने के लिए अपन इसको यूज करते हैं इस इक्वेशन को। सी में दिया गया है the intermediate properties during the process, जो प्रोसेस हो रही है हमारी P1 से 1 से सेकंड तक जो प्रोसेस हो रही है, तो उसके बीच में जो इंटरमीडिएट प्रोसेस होगी उस प्रोसेस के दौरान जो प्रॉपर्टीज़ रहेंगी उनको फाइंड आउट करने के लिए यूज किया जाता है, या फिर the nature of the gas, gas के नेचर को निकालने के लिए यूज किया जाता है इस इक्वेशन को, या फिर गैस कांस्टेंट को निकालने के लिए यूज किया जाता है, ठीक है गाइस। तो ये हम जानते हैं जो according to the Boyle's law, Boyle's law के अकॉर्डिंग जो प्रेशर होता है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू वॉल्यूम होता है, या फिर इसको अपन इस तरीके से भी लिख सकते हैं, volume is inversely proportional to pressure when T is constant, T is the temperature, ठीक है। According to Charles law, Charles law के अकॉर्डिंग क्या होता है, जो वॉल्यूम होता है वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, और यहाँ पे क्या होता है प्रेशर हमारा कांस्टेंट रहता है, ठीक है गाइस। तो इन दोनों इक्वेशन से हमारी जो इक्वेशन निकलती है वो क्या निकलती है, पीवी, क्योंकि यहाँ से दोनों से क्या हो गया, जो वॉल्यूम है वो प्रेशर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है और टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, V is directly proportional to T upon P, ठीक है। तो यहाँ से अपन दोनों को कंबाइन कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, P को इधर ले आ जाएंगे तो ये क्या हो गया, P V is directly proportional to T। तो यहाँ से जो इक्वेशन निकलती है वो क्या निकलती है हमारी, P V equal to R T, ठीक है। तो T को नीचे ले जाएंगे तो ये क्या हो जाएगा, और R हमारा कांस्टेंट है, ठीक है। तो जो वैल्यू है R की वो किस पर डिपेंड करेगी, मास पर and the properties of the concerned gas. जो गैस हम यूज कर रहे हैं उसकी प्रॉपर्टीज़ पर और उसके मास पर डिपेंड करेगी। ठीक है गाइस, तो इसमें जो इक्वेशन आती है वो हमारी क्या आएगी, P one V one upon T one equal to P two V two upon में टी टू। इसका यूज अपन किस लिए करते हैं, use to determine the property at one of the states when other properties are known. अगर इसमें हमें कोई, ये फर्स्ट स्टेट हो गई, ये सेकंड स्टेट के लिए हो गया, तो यहाँ पे अगर हमें प्रेशर P1 निकालना है तो हमारे पास क्या होनी चाहिए, V1 की वैल्यू होनी चाहिए, T1 की वैल्यू होनी चाहिए, और इधर स्टेट टू में P2, V2 और T2 की वैल्यू पता होना चाहिए, तब हम P1 pressure की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। इसी प्रकार अगर वॉल्यूम V1 की वैल्यू फाइंड आउट करना है तो बाकी की जो प्रॉपर्टीज़ हैं वो हमें पता होना चाहिए। ठीक है गाइस, तो इसलिए ये इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, to find out the one property या to determine the one property at one of the states provided all other properties are known. तो ऑप्शन नंबर एक करेक्ट हो जाएगा इसका। ठीक है गाइस, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है 17, इसमें पूछा गया है a close system is one in which. तो क्लोज सिस्टम के बारे में देखते हैं। क्लोज सिस्टम तीन प्रकार के सिस्टम होते हैं जो थर्मोडायनेमिक सिस्टम होते हैं हमारे। एक होता है ओपन सिस्टम और दूसरा होता है क्लोज सिस्टम और थर्ड होता है आइसोलेटेड सिस्टम। ठीक है, तो ओपन सिस्टम में क्या होता है, यहाँ पे can exchange both energy and matter with its surrounding. तो इसमें क्या हो रहा है, एनर्जी भी ट्रांसफ़र होती है और मैटर भी, हमारा मैटर मतलब मास भी ट्रांसफ़र होता है। तो इस प्रकार का जो सिस्टम होता है वो हमारा क्या कहलाता है, ओपन सिस्टम कहलाता है। तो इसके जो एग्जाम्पल हैं, एग्जाम्पल क्या हो सकते हैं हमारे, ओपन कप ऑफ कॉफ़ी, जो कॉफ़ी का कप है अगर उसको ओपन करके रखा जाए तो वो हमारा क्या कहलाएगा, ओपन सिस्टम कहलाएगा, क्योंकि उसके अंदर से वेपोराइजेशन के रूप में मास हमारा ट्रांसफ़र होगा और उसकी जो टेम्परेचर है वो हमारा कम हो रहा है, तो मतलब हीट भी क्या हो रही है, रिड्यूस हो रही है, तो हीट भी ट्रांसफ़र हो रही है। ठीक है, और सेकंड है एयरक्राफ्ट रेफ्रिजरेशन सिस्टम। जो हम एयरक्राफ्ट्स में रेफ्रिजरेशन सिस्टम का यूज करते हैं वो हमारा कौन सा सिस्टम कहलाता है, ओपन सिस्टम कहलाता है। ठीक है गाइस, ये याद रखना। और क्लोज सिस्टम क्या होता है, जिसमें क्या होता है, ओनली हीट का ट्रांसफ़र होता है, मास ट्रांसफ़र नहीं होता है। क्योंकि यहाँ पे क्या, अगर इसको हम बंद कर देंगे तो इसमें क्या होगा, ओनली हीट ट्रांसफ़र होगा। तो कैन एक्सचेंज ओनली एनर्जी या heat with its surrounding not matter, mass का ट्रांसफ़र नहीं होता है किसमें, क्लोज सिस्टम में। इसका जो एग्जाम्पल है वो क्या हो जाएगा हमारा, boiling water in air tight pan. अगर एयर टाइट पैन में हम पानी को क्या करेंगे, गर्म करेंगे, तो वो हमारा कैसा होगा, क्लोज सिस्टम कहलाएगा। या फिर जो वीसीआर सिस्टम रहता है, वीसीआर रेफ्रिजरेशन सिस्टम, वो हमारा किस कौन सा रहता है, क्लोज सिस्टम रहता है। ठीक है गाइस, अब थर्ड जो सिस्टम है वो हमारा क्या है, आइसोलेटेड सिस्टम है। आइसोलेटेड सिस्टम क्या होता है, mass, work and heat does not cross the boundaries. जो बाउंड्री होती हैं, ये इसकी जो बाउंड्री होगी इसमें से जो मास है, वर्क है, हीट है या एनर्जी है, कुछ भी ट्रांसफ़र नहीं होता है। तो यह इस प्रकार का सिस्टम हमारा क्या कहलाता है, आइसोलेटेड सिस्टम कहलाता है। The only energy exchange takes place are within the system. जो एनर्जी का एक्सचेंज हो रहा है वो कहाँ होगा, केवल सिस्टम के अंदर ही हो सकता है, सिस्टम के बाहर नहीं हो सकता। ठीक है गाइस, तो इसका जो एग्जाम्पल है वो क्या है, थर्मस है। ये हमारा क्या कहलाता है, आइसोलेटेड सिस्टम। तो अब देखते हैं ऑप्शन गाइस। ऑप्शन में दिया गया है, ऑप्शन ए में क्लोज सिस्टम के बारे में पूछा गया है। यहाँ पे mass does not cross boundaries of the system though energy may do. तो एनर्जी किस में होता है, केवल एनर्जी ट्रांसफर होती है इसमें और मास ट्रांसफर नहीं होता है। ऑप्शन नंबर ए ही क्या हो जाएगा इसका, करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मास ट्रांसफर नहीं होता क्लोज सिस्टम में, केवल क्या होता है, एनर्जी ट्रांसफर होता है। तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18। इसमें पूछा गया है temperature of a gas is produced due to. जो गैस का जो टेम्परेचर है वो किसके कारण प्रोड्यूस होता है वो पूछा गया है गाइस। तो देख लेते हैं, ये गैस का जो टेम्परेचर है यहाँ पे काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेज जो रहती है उससे हमने लिया गया है। काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेज के अकॉर्डिंग क्या होता है, a gas is composed of a large number of molecules that are very small relative to the distance between molecules. जो गैस होती है वो उसमें क्या होते हैं, लार्ज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होते हैं। जैसे यहाँ पे ये मॉलिक्यूल्स आपको दिख रहे होंगे, स्मॉल स्केल में लिया गया है, तो ये एक मॉलिक्यूल्स यहाँ पे, एक मॉलिक्यूल यहाँ पे, एक यहाँ पे, एक यहाँ पे। तो जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन उनके जो बीच की जो डिस्टेंस होती है, रिलेटिव डिस्टेंस क्या होती है मॉलिक्यूल्स के बीच की, वो बहुत कम होती है। ठीक है, the molecules are in constant और random motion and frequently collide with each other and with the walls of any container. जिस कंटेनर के अंदर जो गैस भरी हुई है तो वो क्या करती रहती है, रैंडमली मूव करती रहते हैं ये मॉलिक्यूल्स। जैसे यहाँ से ये मॉलिक्यूल यहाँ से मूव करके यहाँ पे आ रहा है, ये मॉलिक्यूल यहाँ से यहाँ से मूव करके इधर आ रहा है। तो इस तरीके से मॉलिक्यूल्स क्या करते हैं, रैंडमली मूव करते रहते हैं इसके अंदर, और इसकी जो वॉल है उसके साथ कोलाइड करते रहते हैं या फिर आपस में एक दूसरे के साथ कोलाइड करते रहते हैं। ठीक है गाइस, तो इसके कारण क्या होता है, the molecules possess the physical properties of mass, momentum and energy. तो इन मॉलिक्यूल्स में जो प्रॉपर्टी होती है, फिजिकल प्रॉपर्टी, वो क्या होती है, उसका मास होता है मॉलिक्यूल का, उसके अंदर मोमेंटम आ जाता है क्योंकि यहाँ से एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहा है, और उसके अंदर क्या रहती है, एनर्जी रहती है। ठीक है गाइस, तो the temperature of gas is a measure of average translation kinetic energy of the molecule. जो टेम्परेचर होता है गैस का वो हम किसके द्वारा मेजर करते हैं, जो एवरेज ट्रांसलेशन हो रहा है काइनेटिक एनर्जी, मॉलिक्यूल्स की जो काइनेटिक एनर्जी है उसका एवरेज ट्रांसलेशन, मतलब जिस एवरेज काइनेटिक एनर्जी के द्वारा जो मूव कर रहे हैं मॉलिक्यूल्स उसके द्वारा हम क्या ज्ञात करते हैं, टेम्परेचर फाइंड आउट करते हैं। ठीक है गाइस, तो जितने ज़्यादा एनर्जी के साथ वो मॉलिक्यूल्स मूव करेंगे तो उसका टेम्परेचर भी उतना ही ज़्यादा होगा। अगर एनर्जी उसकी कम है काइनेटिक एनर्जी तो टेम्परेचर उसका कम हो जाएगा। ठीक है, in a hot gas the molecules move faster than in a cold gas, क्योंकि हॉट गैस में क्या होता है, जो काइनेटिक एनर्जी है वो बहुत ज़्यादा रहती है, इसके कारण जो मॉलिक्यूल्स रहते हैं वो फास्टर मूव करते हैं किसके कंपैरिजन में, कोल्ड गैस के कंपैरिजन में। The mass remains the same but the kinetic energy changes. Mass क्या रहता है उसका सेम रहता है, लेकिन काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, चेंज होती रहती है। Hence the temperature is greater because the increased velocity of the molecules. तो इसलिए जो हॉट गैसेज होती हैं उनमें टेम्परेचर ज़्यादा रहता है क्योंकि उनकी जो वेलोसिटी है मॉलिक्यूल्स की वो क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। ठीक है गाइस, तो इसलिए जो टेम्परेचर होता है वो हम किसके द्वारा मेजर करते हैं, जो काइनेटिक एनर्जी होती है मॉलिक्यूल्स की उसके एवरेज ट्रांसलेशन के द्वारा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, temperature of gas is produce due to, इसके कारण होता है kinetic energy of the molecules. तो इसका आंसर हो जाएगा हमारा option number, option number B. अब देखते हैं next question, question number 19। इसमें पूछा गया है according to kinetic theory of gases the absolute zero temperature is attained when. Absolute zero temperature कब अटेंड किया जाता है काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के अकॉर्डिंग। तो देखते हैं गाइज, इसी काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस को अगर आगे देखते हैं तो of course we can have temperature below the freezing point. हम टेम्परेचर कहाँ, फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे भी अपन एक टेम्परेचर प्राप्त कर सकते हैं। These are assigned negative number, इनको हम क्या करते हैं, नेगेटिव में असाइन करते हैं। जैसे अगर हमारा जो टेम्परेचर है, फ्रीजिंग पॉइंट क्या होता है वाटर का, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। ठीक है गाइस, अगर यहाँ से अपन ये स्केल लेते हैं, ये जीरो डिग्री सेल्सियस है, तो ये क्या होगा, इधर नेगेटिव होगा और इधर पॉजिटिव होगा। तो इस साइड डायरेक्शन में जाएंगे तो ये क्या होगा, नेगेटिव टेम्परेचर होता जाएगा और ये फ्रीजिंग पॉइंट से क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ठीक है, और इस डायरेक्शन में बढ़ेंगे तो ये टेम्परेचर हमारा क्या होगा, इंक्रीज होगा, बॉइलिंग पॉइंट की ओर जाएंगे। तो when scientist began to study, जब साइंटिस्ट ने स्टडी की तो क्या हुआ, जो कोल्डेस्ट पॉसिबल टेम्परेचर उन्होंने फाइंड आउट किया था वो कौन सा था, absolute zero temperature find out किया था, क्योंकि उसमें जो मॉलिक्यूलर काइनेटिक एनर्जी थी वो क्या थी, बहुत ही मिनिमम थी, लेकिन जीरो नहीं थी।
जीरो कभी भी नहीं हो सकती, मिनिमम हो सकती है लेकिन जीरो नहीं हो सकती kinetic energy absolute zero temperature पर। ठीक है, they found this value to be at minus two seventy three point one six degree Celsius. तो अगर एब्सोल्यूट जीरो टेम्परेचर पूछा जाता है तो हमारा क्या होगा, minus two seventy three point one six degree Celsius. ठीक है गाइस, यूजिंग दिस पॉइंट, इस पॉइंट को यूज करके अपन क्या कर सकते हैं, we can define another temperature scale called absolute zero temperature. अगर इसको जीरो ले लिया जाए इस पॉइंट को minus two seventy three point one six degree Celsius को, तो एक और टेम्परेचर स्केल मिल जाती है जो कौन सी होती है हमारी एब्सोल्यूट टेम्परेचर वाली स्केल। ठीक है गाइस, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर 19 का, volume of the gas is zero, pressure of the gas is zero, kinetic energy of the molecules is zero. तो यहाँ पे ऑप्शन में जीरो ही दिया गया है। वैसे अगर एक्चुअल कंडीशन में देखें तो जो मॉलिक्यूल्स की जो एनर्जी है जीरो नहीं हो सकती, किस पे, एब्सोल्यूट जीरो पे मिनिमम हो सकती है, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है तो ऑप्शन हमारा सी करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे। ठीक है गाइस, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 20 में पूछा गया है kinetic theory of gases assumes that the collision between the molecules are. Kinetic theory of gases के अकॉर्डिंग जो कोलिजन होता है गैस के मॉलिक्यूल्स के बीच में वो किस प्रकार का होता है, ये पूछा गया है गाइस। तो ये हमारा कैसा होता है, परफेक्टली इलास्टिक होता है। The gas particles are constantly colliding with each other, एक दूसरे के साथ कॉन्स्टेंटली क्या करते हैं, कोलाइड करते रहते हैं। And the walls of the container, और किसके साथ, वॉल के साथ, जो कंटेनर की वॉल है उसके साथ भी कोलाइड करते रहते हैं। तो दीज कोलिजन आर इलास्टिक, ये जो कोलिजन होते हैं वो कैसे होते हैं हमारे, इलास्टिक होते हैं, क्योंकि that there is no net loss of energy from the collision. इस कोलिजन, जो कोलिजन हो रहा है मॉलिक्यूल्स के बीच में और जो बॉल्स के बीच, बॉल के बीच में, तो उसमें कोई भी एनर्जी लॉस नहीं हो रहा है, इसलिए इस कोलिजन को हम क्या कहते हैं, इलास्टिक कोलिजन कहते हैं। ठीक है, gas particles are small and the total volume occupied by gas molecules is negligible. जो गैस के पार्टिकल्स होते हैं वो बहुत ही स्मॉल होते हैं और जो टोटल वॉल्यूम ऑक्यूपाई होता है गैस के मॉलिक्यूल्स के द्वारा वो कैसा होता है, नेग्लिजिबल होता है relative to the total volume of their container. जो टोटल वॉल्यूम है कंटेनर का उसके रिलेटिवली जो गैस का मॉलिक्यूल्स के गैस के मॉलिक्यूल्स का जो वॉल्यूम है वो बहुत कम होता है। ठीक है गाइस, तो इसलिए इसका आंसर क्या है हमारा, perfectly elastic, option number A हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 21। इसमें पूछा गया है the pressure of a gas in terms of its mean kinetic energy per unit volume E is equal to. तो इसमें प्रेशर के बारे में पूछा गया है कि गैस का जो प्रेशर है काइनेटिक एनर्जी के टर्म्स में कितना होगा। ठीक है गाइस, अगर उसको पर यूनिट वॉल्यूम लिया जाए तो। तो देखते हैं गाइस, यहाँ पे क्या लिया गया है, let us consider a cubic container of edge D and of volume भी। यहाँ पे एक कंटेनर लिया गया है गाइस, ठीक है, जिसकी एज क्या है, डी है, और इसका जो वॉल्यूम होगा वो कितना होगा, भी, भी किसके बराबर हो जाएगा हमारा, डी क्यूब के बराबर हो जाएगा, भी इक्वल टू हो जाएगा डी क्यूब, ठीक है। तो the pressure exert by gas on the wall of the container is due to the impact of the molecule on the wall. इसके अंदर अगर गैस भरी हुई है तो जो गैस के मॉलिक्यूल्स हैं वो क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ कोलाइड करते हैं, और कोलाइड करते हैं तो इसके कारण क्या होगा, इम्पैक्ट फोर्स जनरेट होता है। इम्पैक्ट फोर्स वो कहाँ पे अभी जनरेट होता है, इसकी बॉल्स के ऊपर भी ये क्या करते हैं, इम्पैक्ट फोर्स डालते हैं। तो यहाँ के इसकी जो बॉल्स होंगी या फेसेज, अगर किसी फेस को कंसीडर करते हैं तो फेस के ऊपर क्या होगा, एक इम्पैक्ट फोर्स लगेगा, ठीक है। तो इसके अंदर हम क्या करेंगे गाइस, सबसे पहले फोर्स निकालेंगे। फोर्स निकाल के इसका जो फोर्स निकलेगा, एक फेस के ऊपर फोर्स निकलेगा, उससे हम क्या निकालेंगे, प्रेशर निकालेंगे, ठीक है। तो देखते हैं, let molecule is approaching wall with a velocity. ये जो मॉलिक्यूल्स हैं वो किस वेलोसिटी से अप्रोच कर रहे हैं, भी वेलोसिटी से अप्रोच कर रहे हैं। तो इनका जो मोमेंटम होगा वो कितना हो जाएगा, माइनस में एम बी हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा, और चेंज इन मोमेंटम कितना हो जाएगा, माइनस का टू एम बी, ठीक है। टू डिटरमाइन प्रेशर, प्रेशर को डिटरमाइन करने के लिए हम क्या करेंगे, we have to calculate force exerted by the molecules on the face. किसी भी एक फेस पर अपन फोर्स एग्जर्ट निकालेंगे अगर प्रेशर को डिटरमाइन करना है। तो प्रेशर क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, तो यहाँ से अपन प्रेशर फाइंड आउट कर सकते हैं। तो now consider a small number of molecules which have the small value for the velocity component. तो इसमें अपन क्या करेंगे, इस फेस के ऊपर एक स्मॉल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स को कंसीडर करेंगे जिनकी जो वेलोसिटी कंपोनेंट है वो क्या है, सेम है, ठीक है। तो the number of these molecules which will strike this face during a small time interval delta t will be one half of the number content in the small volume. अगर इसमें अपन क्या ले रहे हैं, एक स्मॉल वॉल्यूम ले रहे हैं मॉलिक्यूल्स का, स्मॉल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स ले रहे हैं, तो जो मॉलिक्यूल्स इस फेस के ऊपर क्या करेंगे, स्ट्राइक करेंगे कितने समय में, एक शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम है डेल्टा टी में, तो जो एवरेज नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हो जाएंगे, एन बाई टू हो जाएंगे। एन वन अगर यहाँ पे एन वन ले रहे हैं तो N by N one by two हो जाएंगे। जो स्ट्राइकिंग फेस पर जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हो जाएंगे, N one upon two into में ये वॉल्यूम हो गया ए इंटू भी, ठीक है।
A into V one into में डेल्टा टी। तो यहाँ से ये हो जाएगा we equal to क्या है यहाँ पे, we equal to था एरिया इंटू लेंथ होता है वॉल्यूम, तो वी डेल्टा एल क्या होगा यहाँ पे वी वन इंटू में डेल्टा टी। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा ये एन वन अपॉन में टू इंटू में ए वी वन इंटू में डेल्टा टी। ठीक है गाइस, तो ये हमारे क्या आ गए number of molecule striking to the face B C D E. ठीक है, अब देखते हैं आगे, since each such molecules will have its momentum, जो मॉलिक्यूल्स इसके अंदर हैं उनका हर एक का एक मोमेंटम है, तो इसमें जो मोमेंट चेंज इन मोमेंटम होगा वो कितना होगा, minus two M V one. यहाँ पे वेलोसिटी कितनी होगी, जो वेलोसिटी वेक्टर वो कितना हो गया, कंपोनेंट वी वन ले लिया है, तो क्योंकि यहाँ पे नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो ले रहे हैं फर्स्ट सैंपल ले रहे हैं तो इसलिए वी वन लिया गया है यहाँ पे, तो इसलिए जो मोमेंटम होगा चेंज इन मोमेंटम वो कितना होगा minus two M V one. और जो इस चेंज इन मोमेंटम के कारण क्या होगा, इसके ऊपर इम्पैक्ट लगेगा, तो इम्पैक्ट कितना होगा, पॉजिटिव होगा क्योंकि इसके अपोजिट होगा, तो वो कितना हो जाएगा प्लस में टू एम वी वन। तो इसके कारण जो इम्पल्स होगा, इम्पल्स क्या हो जाएगा हमारा F one into delta T on the wall by these collision. इस कॉलिजन के कारण जो इम्पल्स आएगा वो कितना हो जाएगा एफ वन इंटू में डेल्टा टी, वो किसके बराबर होगा हमारा, ये नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने स्ट्राइक कर रहे हैं वो, और इंटू में ये कितना इम्पैक्ट है, इम्पल्स है ये वाला, तो ये इससे मल्टीप्लाई कर देंगे तो एन वन अपॉन में टू इंटू में ए वी वन इंटू में डेल्टा टी इंटू में टू एम वी वन। ठीक है, तो यहाँ से एफ वन अपन कैलकुलेट करेंगे तो ये कितना हो जाएगा ए इंटू में एन वन इंटू में एम वी वन स्क्वायर। ठीक है गाइस, तो यहाँ से प्रेशर हमारा क्या होता है फोर्स अपॉन एरिया, तो प्रेशर अपन निकाल सकते हैं पी वन क्या हो जाएगा एन वन इंटू में M V one square. Similarly इसी प्रकार क्या होगा अपन उसके लिए निकालें, सेकंड सेट ऑफ मॉलिक्यूल्स लेते हैं, तो सेकंड सेट ऑफ मॉलिक्यूल्स के लिए क्या हो जाएगा, इसी प्रकार से कैलकुलेट करेंगे तो ये पी टू इक्वल टू क्या हो जाएगा एन टू इंटू में एम वी टू स्क्वायर। ठीक है, अगर सिमिलरली इस प्रकार से अलग अलग अपन जो फेस है इस फेस के ऊपर अलग अलग सेट ऑफ मॉलिक्यूल्स लेते रहते हैं तो ये क्या होगा इस तरीके से हो जाएगा, जो टोटल प्रेशर रहेगा वो N one M V one square plus में N two M V two square plus में N three M V three square plus में इसी प्रकार से चलता रहेगा। तो जो प्रेशर है वो हमारा टोटल हो गया। अगर इसको अपन दूसरे सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखें तो वो क्या हो जाएगा हमारा P equal to N into M into में वी ए स्क्वायर का बार, ये एवरेज के लिए लगाया गया है। ठीक है, तो ये वी ए बार क्या होगा, वी ए स्क्वायर का बार क्या होगा, average of the square of the components of velocities of molecules, जो मॉलिक्यूल्स की जो वेलोसिटी है उनके कंपोनेंट के स्क्वायर का एवरेज, ये क्या है हमारा वी ए स्क्वायर का बार। तो वी ए यहाँ पे क्यों लगाया गया, क्योंकि ये इसका जो फेस था वो हमारा ये है, इसका एरिया है ये ए, तो इस फेस का एरिया ए है, तो इसलिए इसको यहाँ पे ए यूज किया गया है। ठीक है guys, velocity of any one molecule may be in any direction. तो यहाँ पे देखा अपन ने कि जो मॉलिक्यूल है वो किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकता है, इस डायरेक्शन में मूव कर सकता है, इस डायरेक्शन में भी, इस डायरेक्शन में, किसी भी डायरेक्शन में मूव कर सकता है। तो इसलिए इसका जो मॉलिक्यूल्स की वेलोसिटी है, वेलोसिटी की डायरेक्शन है वो किसी भी डायरेक्शन में हो सकती है। तो जो मैग्नीट्यूड होगा वेलोसिटी का वो कितना हो जाएगा हमारा, V square equal to X direction में प्लस में वाई डायरेक्शन में स्क्वायर प्लस में जेड डायरेक्शन में। तो ये वी एक्स स्क्वायर प्लस में वी वाई स्क्वायर प्लस में वी जेड स्क्वायर। इसी प्रकार अगर एवरेज वेलोसिटी निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगी, वी बार स्क्वायर। तो v bar in X direction में, ये average velocity in X direction, average velocity in Y direction, average velocity in Z direction. ठीक है, तो the average value of the square of velocity in any one direction should be the same as the any other direction. जो एवरेज वेलोसिटी है वो वी एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू हो रहेगी वो किसके बराबर रहेगी, अदर डायरेक्शन की वेलोसिटी के स्क्वायर के बराबर, एवरेज वेलोसिटी के स्क्वायर के बराबर। तो ये क्या हो जाएगी, वी एक्स स्क्वायर का bar equal to V Y square का bar equal to V Z square का बार। ठीक है, तो यहाँ से एवरेज वेलोसिटी हमारी क्या हो जाएगी, तीनों ऐड हो जाएंगे यहाँ पे, तो थ्री वी एक्स का बार स्क्वायर। ठीक है, ये हो जाएगा। अगर यहाँ पे फेस ए ले रहे हैं तो इसलिए वी ए लगा दिया, तो यहाँ पे ए की वैल्यू पुट कर देंगे अपन। ठीक है, यहाँ से वी ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, one upon three V bar, ये एवरेज वेलोसिटी का स्क्वायर। तो यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे तो ये प्रेशर की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, पी इक्वल टू आ जाएगा वन अपॉन थ्री इंटू में एन इंटू वी बार का स्क्वायर इंटू में एम। तो यहाँ से आगे अगर अपन यहाँ से टू से डिवाइड करें और टू से मल्टीप्लाई कर दें तो ये क्या आ जाएगा, one upon two M V bar का स्क्वायर हो जाएगा, ये एम भी यहाँ पे हो जाएगा। तो ये one upon two M V bar का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, ये काइनेटिक एनर्जी हो गई। तो यहाँ से two upon three N into में काइनेटिक एनर्जी, तो ये कितना आ रहा है टू बाई थ्री। ठीक है, तो इसलिए इसका आंसर क्या होगा हमारा, ई इक्वल टू हो जाएगा टू, पी इक्वल टू होगा टू बाई थ्री, ई यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी ली गई है, मीन काइनेटिक एनर्जी, तो टू अपॉन थ्री इंटू में E, N is the number of moles है यहाँ पे, तो इसलिए इसका आंसर क्या है हमारा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है गाइस, अब देखते हैं next question 22, kinetic energy of molecules in terms of absolute temperature T is proportional to. तो इसी काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के द्वारा अपन टेम्परेचर भी फाइंड आउट कर सकते हैं। इसी पर आगे, इसी के आगे है एन जीरो क्या है हमारा, N naught is the total number of molecules in a mole. एक मोल में टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स कितने हैं, एन नॉट है, कैपिटल एन नॉट। ठीक है, तो इसी को हम क्या एवोगैड्रो नंबर कहते हैं। तो एन जो रहेगा नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स की वैल्यू रहेगी वो कितनी हो जाएगी, एवोगैड्रो नंबर अपॉन में वॉल्यूम ऑफ गैस। तो यहाँ से जो वैल्यू है यहाँ पे पुट कर देंगे ना, एन की वैल्यू यहाँ पे जो हमारी इक्वेशन थी यहाँ पे प्रेशर की, ये जो इक्वेशन निकली थी यहाँ पे पुट कर देंगे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, two by three N naught into में one upon two M V bar का होल स्क्वायर। तो यहाँ से वी इस साइड पहुँच जाता है इसलिए पी वी हो गया। तो हम जानते हैं पी वी इक्वल टू क्या होता है, आर टी होता है, तो आर टी इक्वल टू इसके बराबर हो जाएगा। ठीक है, यहाँ से अपन क्या कैलकुलेट कर सकते हैं, ये काइनेटिक एनर्जी हो गई, काइनेटिक एनर्जी कैलकुलेट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, थ्री बाई टू इंटू में टी। तो यहाँ से जो काइनेटिक एनर्जी है वो क्या है, kinetic energy is directly proportional to T आ रहा है। ठीक है, ये टी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा गाइज, इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ट्वेंटी टू का ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी थ्री। इसमें पूछा गया है super heated vapour behaves as. तो जो सुपर हीटेड वेपर है वो किसकी तरह बिहेव करता है, अप्रॉक्सीमेटली एज अ गैस। ये हम लास्ट वीडियो में भी देख चुके हैं गाइस। अगर डोम से अगर देखें तो ये हमारा इस तरीके से डोम रहता है। ठीक है, यहाँ पर लिक्विड रहता है, यहाँ पर लिक्विड प्लस वेपर रहता है, और यहाँ पर क्या रहता है, ओनली वेपर। ठीक है, तो जो ये लिक्विड स्टेट रहती है, यहाँ पे वेट स्टेट रहती है, और ये क्या होती है, सुपर हीटेड स्टेट रहती है। तो ये जो कंडीशन होती है सुपर हीटेड कंडीशन होती है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, हमारा वेपर है, और इस पॉइंट ये सैचुरेशन लाइन है, तो यहाँ पे क्या बन जाती है, वेपर में कम्प्लीटली कन्वर्ट हो जाता है। तो वेपर हमारा क्या हो जाता है, गैस होता है। तो यहाँ पे गैस के रूप में ये फॉर्म हो जाता है। तो ये सुपर हीटेड रीजन में क्या होता है, ये अप्रॉक्सीमेटली गैस की तरह बिहेव करता है। ठीक है गाइस, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का हो जाएगा option number D, approximately as a gas. अब देखते हैं next question, according to Boyle's law for a perfect gas. तो बॉयल्स लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है गाइस, ये हम देख चुके हैं, V is inversely proportional to one upon P, pressure के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। तो यहाँ से अपन निकाल सकते हैं क्या होगा, कांस्टेंट निकलेगा, तो ये क्या हो जाएगा, P V equal to constant. अगर इसको अपन दो सेट्स ऑफ मॉलिक्यूल, तो ये क्या हो जाएगा, पी टू अपॉन में पी वन इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, we one upon में we to. ठीक है, तो और यहाँ पे टेम्परेचर हमारा क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है, तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पी टू अपॉन में P one equal to V one upon में V two if T is kept constant. ठीक है गाइस, अब देखते हैं next question, question number twenty five. इसमें पूछा गया है absolute zero pressure will occur. Absolute zero pressure कहाँ पे होता है, जहाँ पे जो काइनेटिक एनर्जी होती है या मॉलिक्यूलर मोमेंटम होता है वो क्या कितना होता है, ऑलमोस्ट जीरो होता है। तो इस इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर सी।
अब देखते हैं next question, question number 26, no liquids can exist as liquid at. तो वो कहाँ पे एग्जिस्ट नहीं करता है लिक्विड के रूप में, कोई भी लिक्विड लिक्विड के रूप में एग्जिस्ट नहीं करता है। कब? जब प्रेशर हमारा क्या हो, जीरो हो। ठीक है, तो कैसे होता है, लिक्विड्स क्या होते हैं, वॉलेटाइल होते हैं। Liquids are volatile if taken to zero pressure, अगर जीरो प्रेशर लेते हैं विच इफेक्टिवली मीन्स वैक्यूम, अगर जीरो प्रेशर है तो उसका मतलब क्या होगा, वैक्यूम होगा। ठीक है, तो इन दैट केस, इस केस में क्या होगा, it will boil and vaporise. तो जीरो प्रेशर है तो वहाँ पर क्या हो गया, हमारा वैक्यूम हो गया, और वैक्यूम कंडीशन में जो लिक्विड है वो हमारा क्या करेगा, बॉयल करने लगेगा और वेपोराइज होने लगेगा। While different liquids have different viscosity but eventually it will vaporise as there is no pressure to help it maintain the viscosity and surface tension. तो हर एक लिक्विड की जो विस्कोसिटी है वो क्या होती है, अलग अलग होती है, लेकिन उस विस्कोसिटी को बनाए रखने के लिए क्या होता है, कुछ प्रेशर और सरफेस टेंशन की आवश्यकता होती है। अगर प्रेशर ही हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तो उस जीरो प्रेशर पर जो विस्कोसिटी है उस लिक्विड की वो मेंटेन नहीं रह पाएगी, इसलिए कोई भी लिक्विड जीरो प्रेशर पर लिक्विड के रूप में नहीं रह पाता है। ठीक है, वो क्या हो जाता है, वेपोराइज हो जाता है बहुत फास्ट। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 27, इसमें पूछा गया है the unit of power is in SI system. SI system में जो पावर की यूनिट होती है वो क्या होती है गाइस, वॉट होती है। ये हम इंजीनियरिंग मैकेनिक्स के लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं अच्छे से। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो वो वाले वीडियो ज़रूर देख लें। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 28, the condition of perfect vacuum absolute zero pressure can be attained at. तो जो एब्सोल्यूट जीरो प्रेशर होता है वो हमारा कहाँ पे मिलता है, इस पे मिलता है a temperature of minus two seventy three point one six degree Celsius. ठीक है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका आंसर। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 29, इसमें पूछा गया है intensive property of a system is one whose value, जो इंटेंसिव प्रॉपर्टी होती है उसकी वैल्यू किस पर डिपेंड करती है, ये पूछा गया है गाइस। तो ये हम देख चुके हैं थोड़ा सा फर्स्ट वाले वीडियो में, थोड़ा सा अच्छे से देख लेते हैं। Intensive property are bulk properties, जो इंटेंसिव प्रॉपर्टीज होती हैं वो बल्क प्रॉपर्टीज होती हैं, which means they do not depends on the amount of matter. Amount of matter पर डिपेंड कर, नहीं करती है। अमाउंट ऑफ मैटर मतलब मास पर डिपेंड नहीं करती है। एग्जाम्पल्स क्या हैं इंटेंसिव प्रॉपर्टीज के, boiling point, melting point, state of matter, density, pressure, temperature. तो ये क्या है, इंटेंसिव प्रॉपर्टीज हैं। ठीक है गाइस, और एक्सटेंसिव प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं? Extensive properties do depend on the amount of matter. Amount of matter मतलब अमाउंट ऑफ मास पर डिपेंड करती है extensive property that is present, जो उसके अंदर प्रेजेंट है। An extensive property is considered additive for sub systems. Additives के रूप में कंसीडर की जाती हैं किसके लिए? सब सिस्टम के लिए। Examples of extensive properties include, जो एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी है उनके एग्जाम्पल क्या होंगे? वॉल्यूम हो जाएगा, मास हो जाएगा, वेट हो जाएगा और लेंथ हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो जो इंटेंसिव प्रॉपर्टी है क्या करती है? Does not depends on mass of the system like temperature और प्रेशर। तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा इसका। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30। इसमें पूछा गया है specific heat of air at constant pressure is equal to. तो ये हम फर्स्ट वाले लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं। इस स्पेसिफिक हीट क्या, क्या होती है और एयर की स्पेसिफिक हीट कितनी होती है। अगर कांस्टेंट प्रेशर पर देखा जाएगा तो वो कितनी होती है? 1.005 किलो जूल पर केजी केल्विन। ठीक है, ये होती है। और अगर कांस्टेंट वॉल्यूम पर देखा जाता है सीपी की वैल्यू रहती है ये, और सीवी की वैल्यू क्या होती है? 0.716 किलो जूल पर केजी केल्विन। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे पूछा गया सीपी के बारे में, तो सीपी कितना है? 1.005 किलो जूल पर केजी केल्विन। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे 1 दिया गया है तो 1.005 होता है। ठीक है, सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you.